मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं Educo Classes को। आज हम बात करेंगे Curriculum Implementation and Renewal को। जी हाँ दोस्तों, किसी भी देश की एजुकेशन डेवलपमेंट डिपेंड करता है कि उसके Curriculum कैसा है। अगर जिस भी देश का Curriculum अच्छा है, प्रेजेंट सिनारियो को, प्रेजेंट जो नीड है उसका नीड को फुलफिल अगर करता है वो Curriculum, उसके अनुसार जो एजुकेशन का Curriculum बनाया जाता है तो उस देश का एजुकेशन सिस्टम अच्छा रहता है, ऐसा माना जाता है। यानी हमारी एजुकेशन चाहे वो प्राइमरी हो, अपर प्राइमरी हो या हायर एजुकेशन हो दोस्तों, हमारे नीड के अनुसार, हमारी प्रेजेंट नीड के अनुसार Curriculum अगर बनाया जाता है दोस्तों, तो Curriculum के वजह से एजुकेशन सिस्टम अच्छी हो सकती है, ऐसा बोला गया है दोस्तों। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि Curriculum Implementation करने के लिए उन कौन-कौन से एजेंट की ज़रूरत होती है दोस्तों, है ना। और टाइम टू टाइम Curriculum में Renewal की ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं है कि आप एक बार Curriculum बना दो और बीस तीस साल तक आप चलते रहेगा, ऐसा भी नहीं है। टाइम टू टाइम नीड क्या है, वो सारे नीड को ध्यान में रखकर Curriculum में चेंजेस करना भी ज़रूरी होती है, है ना। क्योंकि आज जो साइंस और टेक्नोलॉजी की जो रिक्वायरमेंट है, डिमांड है, उसके अनुसार अगर Curriculum में हम चेंजेस नहीं करेंगे तो हम औरों देशों के साथ कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे दोस्तों। इसलिए Curriculum में Renewal और चेंजेस की बहुत ही ज़रूरी होती है। और हम आज की वीडियो में उन सारे एजेंट को डिस्कस करेंगे, जैसे कि रोल ऑफ Teacher जो होती है Curriculum Implementation में कितना रोल प्ले करता है, कैसे रोल प्ले करता है, इसको भी डिस्कस करेंगे। और वो कौन-कौन सा resources है, लर्निंग resources है जो Curriculum Implementation में यूज किया जाता है, है ना। उसके बाद उन सारे इवैल्यूएशन और रिवीजन को भी, नीड ऑफ मॉडल को भी डिस्कस करेंगे। feedback Learner का इंपॉर्टेंट होती है कि Curriculum में Learner क्या सोचते हैं, उनकी इंटरेस्ट क्या है, ठीक है ना। Teacher एंड कम्युनिटी और एडमिनिस्ट्रेशन को भी हम लोग एजेंट एज ए एजेंट या स्टेक होल्डर के रूप में हम लोग क्या करेंगे, उसको शामिल करेंगे दोस्तों। तो आप बने रहे मेरे साथ, वीडियो को अंत तक देखें दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपका प्रिपरेशन और भी अच्छी डायरेक्शन में मूव ऑन हो। तो बिना डिले के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर कर दें दोस्तों के साथ में। आप किसी भी B.Ed से कोई भी टॉपिक पर आपको चाहिए मटेरियल तो आप प्लेलिस्ट में जाकर आप सर्च कर सकते हैं। टोटल वहां पर मटेरियल मैं प्रोवाइड कर रखा हूं। आप मुझे टेलीग्राम चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मैं आपको सारा मटेरियल प्रोवाइड कर दूंगा दोस्तों, ठीक है ना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो Curriculum एक कॉम्प्लेक्स Implementation जो Curriculum की होती है वो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है। ऐसा नहीं है कि आप Curriculum बनाए और तुरंत आपको Implement कर दे। उसको हर एक एक बेसिक एक नीड से, बेसिक स्टेज से होकर एक हायर स्टेज तक हर एक स्टेप को एक्स रिसर्च होने के बाद ही Curriculum क्या होती है, Implement किया जाता है, उसे लागू किया जाता है। तो Curriculum Implementation कर, करने फाइनली जब सबमिटेड होता है, उस उस बनने से सबमिटेड के बीच में बहुत सारे टर्मों से उसको गुजर कर होकर जाना पड़ता है, है ना। इसमें जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं Curriculum को बनाने में, उसको Implement करने में, तो हमारे पेरेंट्स हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, school, community, state, country, administration, resources, इन सारे चीज़ों को ध्यान में रख कर Curriculum को बनाया जाता है और इन्हीं सब के माध्यम से मैथ थ्रू से हम लोग Curriculum को Implement भी करते हैं, क्योंकि हमारा जो ये एजेंट होते हैं, हमारे स्टेक होल्डर्स होते हैं ये, और इन्हीं के माध्यम से Curriculum को Implement किया जाता है। और दोस्तों टीचर्स जो होती है और कम्युनिटी जो होती है एक साथ मिलकर एक Envorment में काम करती है और उन सारे गोल को अचीव करने में हेल्प करती है। और बच्चे को कि जो बच्चा की नीड होता है, जो बच्चा चाहता है, उसको बताया जाता है कि इसके अनुसार ऐसे पढ़ो ताकि आपकी डेवलपमेंट होगी। उस हिसाब से Curriculum को बनाया जाता है और Curriculum को Implement करने में ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी प्रोसेस में लाया जाता है दोस्तों, ठीक है। During the implementation of curriculum, learner engage themselves with the content. Curriculum को Implement करते समय Learner जो होते हैं और जो कंटेंट होता है उसको ध्यान में रखकर, बच्चे बोर ना फील करें इसको ध्यान में रखकर उनको इंगेज किया जाता है। इंगेज करने का मतलब गैप कम रखता रखा जाता है, यानी जो बोरियत है Curriculum और Learner के बीच का वो कम कर दिया जाता है। उस टाइप से Curriculum को बनाते समय ध्यान रखा जाता है। स्किल्स, एबिलिटी को ध्यान में रखा जाता है कि Curriculum पाठ्यक्रम कैसा बनाया जाए। ऐसा नहीं है कि बच्चा अगर सिक्स क्लास का है तो आप Curriculum बना दो एट क्लास के हिसाब से। इससे क्या होगा कि बच्चे के अंदर में एक प्रकार का डिसअपॉइंटेड क्रिएट होता है, है ना। तो लर्निंग सिचुएशन को ध्यान में रखा जाता है, resources, मटेरियल्स, है ना, गोल्स भी ध्यान में रखा जाता है, ऑब्जेक्टिव को भी ध्यान में रखा जाता है Curriculum को Implement करते समय। तो दोस्तों आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको लिखने में एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प होगा। मैंने आपको जो समझाया है वो सारे यहाँ पर आपका लिखा हुआ है और वो सारे फैक्टर को डिस्कस करते हैं एक वन बाय वन, टीचर्स को, एडमिनिस्ट्रेशंस को, लर्नर्स के feedback को, कम्युनिटी को, सबको डिस्कस करते हैं कि Implementation में कैसे रोल प्ले करते हैं। फिर Renewal को भी देखेंगे कि Renewal क्यों ज़रूरी होती है Curriculum को। तो मेरे साथ बने रहें, अंत तक वीडियो देखें।
तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो कि कौन-कौन सा स्टेक होल्डर्स है जो Curriculum Implementation में, stake holders in Curriculum Implementation. तो उस पेरेंट्स हो सकते हैं, teachers, other, other organisation resource हो सकता है, कम्युनिटी हो सकता है, Curriculum मैनेजर एंड Administrator. इन सारी चीज़ों को देखते हैं वन बाय वन। दोस्तों Learner को at, at the centre of the Curriculum, Learner जो होते हैं उनको Curriculum के सेंटर में रखा जाता है, उन्हीं के बिहाफ में, उन्हीं के अनुसार, Learner के अनुसार चाइल्ड सेंटर्ड Curriculum होनी चाहिए। इसीलिए Curriculum बच्चों को इंटरेस्ट, बच्चे की नीड को ध्यान में रखकर Curriculum Implement और तैयार करने में हेल्प करना चाहिए। इस तरह से Curriculum Implementation और, अ, उसको फॉर्म में, अ, करते समय ध्यान रखना है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों Curriculum में जो कंटेंट होती है वो Learner को इन्फ्लुएंस करती है, डायरेक्टली इन्फ्लुएंस्ड बाय it, ठीक है ना। तो प्राइमरी जो कहा जाता है एजेंट जो होता है दोस्तों Learner होता है, है ना। और Curriculum से डायरेक्ट बेनिफिट, बेनिफिट किसको होगा, Learner को होगा। इसीलिए Curriculum को Implement, Curriculum Implementation में ये ध्यान रखना है कि बेनिफिट Learner को हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सारे चीज़ों को ध्यान में रखना है। Upon them lie the success और failure of the Curriculum. अगर Learner को बेनिफिट नहीं होगा दोस्तों तो Curriculum की जो Implementation है वो सक्सेस ना होकर फेल्योर हो जाएगा। दोस्तों Learner की उन सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को, उन सारे नॉर्म्स को ध्यान में रखना है, जैसे कि एज हो गया, Learner की एज को ध्यान में रखकर Curriculum बनाया जाना चाहिए, जेंडर, फिजिकल्स, जेंडर बायस नहीं होना चाहिए, मेंटल, इमोशनल डेवलपमेंट पर बनाते समय ध्यान रखना, cultural background, interest, aspiration and personal goal, इन सारी चीज़ों को कंसिडर करना चाहिए Curriculum Implementation के टाइम में, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आ जाता है teacher as a Curriculum developer. Teachers को Curriculum डेवलपर कहा जाता है और उसको इम्प्लीमेंटर्स से भी कहा जाता है। तो कैसे Teacher Implement करेंगे Curriculum को, उसको देखते हैं दोस्तों। दोस्तों Teacher एक Curriculum का डेवलपर और इम्प्लीमेंटेटर कहाँ ही जाता है, उनके हाथ में ही होता है Curriculum कैसे डिजाइन किया जाता है, करना है और कैसे उसे Implement करना है, ठीक है ना। उनकी प्राइम, उनकी जो रोल्स होती है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्रूशियल रोल हो जाता है Implementation ऑफ Curriculum में। ये the person who directly implement the Curriculum in those hand direction and guidance. Curriculum को डायरेक्शन देना कि कैसे, किस डायरेक्शन में Curriculum कहाँ पर कैसे Implement करनी है, इन सारी चीज़ों को टीचर्स क्या करते हैं, गाइड करते हैं, है ना। Teachers and provide for successful implementation, prepare and implementation the day to day activity in school. तो Curriculum को Implement, मान लेते Curriculum बन गया, अब उसको Implement जब करवाना है तो टीचर्स ही, टीचर्स और Learner के बीच में जो, जो ब्रिज का काम करता है, यानी जो Learner और सॉरी Learner और Curriculum के बीच में Teacher जो है ब्रिज का काम करता है, यानी Curriculum कंटेंट को कैसे बच्चों के बीच में Implement करवाना है, इन सारे चीज़ों को Teacher पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया जाता है। उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया जाती है कि जो Curriculum में कंटेंट को बनाया गया है उसको कैसे Implement किया जाए। तो ये इंपॉर्टेंट एक इम्प्लीमेंटर बन जाते हैं teachers. So you can say that कि Teacher as a curriculum maker या developer and then curriculum implementers also. तो देखते हैं कि Teacher कैसे एक इम्प्लीमेंटर सॉरी Curriculum मेकर है। तो he she writes a curriculum daily through a lesson plan. Clear है? अ यूनिट प्लान या फिर ईयरली प्लान। तो लेसन प्लान जो यूनिट प्लान हो सक जो लेसन प्लान है वो यूनिट प्लान हो सकता है या फिर ईयरली प्लान हो सकता है। जब Teacher एड्रेस करते हैं द गोल्स को, नीड को, interest of the learner by creating experience from where the students can learn. तो Teacher ये ध्यान में रखते हैं कि बच्चे का गोल क्या है, उसका नीड क्या है, इसकी इंटरेस्ट क्या है Learner की, उन सारे चीज़ों को ध्यान में रखकर Curriculum बनाते हैं। The teacher design, enrich and modify the curriculum. Teacher फिर उसके बाद डिजाइन करते हैं, फिर इनरिच, मॉडिफाई करते हैं curriculum to suit the learner characteristics. उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से Curriculum को बनाया जाता है। Curriculum Teacher एक डेवलपर है, Curriculum डेवलपर कैसे है? तो part of text book, committee, faculty selection boards, school evaluation committee या टेक्स्ट बुक राइटर देमसेल्व्स हो सकते हैं as a teacher. Empowered to develop their own school curricula and they became architect of school curriculum. तो आप देखेंगे एनसीईआरटी बुक वगैरह भी आप देखे होंगे, तो उसमें बहुत सारे चीज़ों को ऑब्जर्व किया जाता है, Teacher रिसर्च करते हैं और फिर उसे Curriculum तैयार किया जाता है और जिस क्लास के बच्चे उसके अनुसार Curriculum बना दिया जाता है। ठीक है, I hope चीज़ें समझ में आ रही है आपको। अब Teacher एक इम्प्लीमेंटर कैसे हैं? तो teacher implementer which teacher as a curriculum implementer which of the plans should be put in the action and how should it done, what are the decision teachers should make. Curriculum implementation is now giving life to the written material, guiding, facilitating and directing activity which will be the done by the student. ये सारे चीज़ें टीचर्स कर सकते हैं। फिर School Envorment, School Envorment कैसे हेल्प करता है Curriculum को Implement करने के लिए? तो इन्वायरमेंट, जो स्कूल होती है एक ऐसा प्लेस होता है, वहाँ का जो इन्वायरमेंट होता है, इंट्रैक्शन, Curriculum, स्कूल, टीचर्स और स्टूडेंट्स के बीच में जो इंट्रैक्शंस होता है, जो इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाता है, है ना, उसमें Curriculum को Implement करने की बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है स्कूल, है ना। कैसे आपको, क्योंकि बच्चा वहाँ पर इंटरेक्ट करते हैं अपने Teacher से, है ना, बच्चा Curriculum को जानते हैं, समझते हैं सारी चीज़ें। तो रिलेशन जो होता है, relationship between teachers, student और administrator and parents will work as an entity towards achieving which would be very difficult from school that process and environment of authoritativeness. तो ये सारे चीज़ें को हम कह सकते हैं कि इन्वायरमेंट जो होती है स्कूल की वो Curriculum को Implement करने में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करता है। अगर इन्वायरमेंट सही नहीं रहेगा ये स्कूल तो जो Curriculum का जो टाइम दे रखा है वो टाइम में Curriculum सही से पूरा नहीं होगा और सही से Implement नहीं होगा। इस वजह से फिर दिक्कत हो जाएगी एजुकेशन को ग्रोथ करने में। इस तरीके से आपका फिर उसके बाद होता है Administrator. तो administrator of the schools are the backbone of the school. तो Administrator जो होते हैं वो होते हैं स्कूल्स का बैकबोन होता है। School which the administrations और the administration are open to idea, attract respect from all its sub unit. Teachers, parent and learner look toward their administrator for all advices. तो ये ध्यान रखेंगे जो Administrator होते हैं स्कूल का वो काफ़ी ज़्यादा हीरो जैसा वर्क करते हैं, उन्हीं के तरफ सारे टीचर्स, स्कूल्स, पेरेंट्स लुक करते हैं कि वो क्या एडवाइस करता है और उनकी एडवाइस को लोग मानते भी हैं, ज़्यादा वैल्यूएबल दिया जाता है। Administrator will consider different factor that influence implementation curriculum and will try to ensure that they work collectively. तो Curriculum Administrator Administrator या मैनेजर जो होता है उनका जो वर्क होता है वो क्या करते हैं कि Curriculum को Implement करने का, Student को एडमिट करने का, कौन से बुक पढ़ाना है, कौन से बुक नहीं पढ़ाना है, किस हिसाब से बच्चे की ग्रोथ ज़्यादा होगा, इन सारी चीज़ों पर फोकस करते हैं। Procure equipment and materials needed, कौन कौन से इक्विपमेंट की ज़रूरत है, कौन क्या मटेरियल की ज़रूरत है, है ना, कहाँ पर कब किस टाइम में टीएलएम की ज़रूरत है, इस सारे चीज़ों की Administrator पर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। Plan for the improvement of school facility and physical plants. तो कह सकते हैं ओवरऑल फाइनली कि जो रोल होता है Administrator का वो आपका इंस्टीट्यूशनल लीडरशिप का रोल होता है, है ना, कमांड रिस्पॉन्सिबिलिटी का रोल होता है, final decision making in terms of the school purpose और स्कूल, ये सारे चीज़ें जो होती है तीनों आपका Administrator का रोल होता है दोस्तों। अब कहेंगे कि पेरेंट्स कैसे एक सपोर्टर है Curriculum का, कैसे इम्प्लीमेंटर है Curriculum का, तो उसको देखते हैं। तो पेरेंट्स कैसे एक सपोर्टर हो सकता है, जैसे कि आप कहीं कहीं देखे होंगे लिखे हुए कार स्टिकर या फिर कहीं पर भी कि my children and my money go to this school. इसका मतलब ये हुआ कि बच्चे को, उनके जो बच्चे होते हैं उसके लिए पैसे पे करते हैं। बच्चे जब स्कूल में जाते हैं पढ़ने तो बच्चों को पढ़ाने के लिए उन्हें पैसे पे किया जाता है फ़ी के रूप में। तो उस फीस से क्या होता है कि Administrator को या फिर जो भी होते हैं ऑर्गेनाइजेशन बॉडी ऑर्गेनाइ, तो उनको वो क्या करते हैं उन सारे पैसे के हेल्प से Curriculum को अच्छे से अच्छे Curriculum को Implement करने में उन्हें आसानी होती है। और इस हिसाब से इस प्रकार से Curriculum को सपोर्ट या फिर Implement करने में पेरेंट्स का रोल हो जाता है।
अब हम बात करेंगे कि Curriculum resources में कम्युनिटी मेंबर्स की किस प्रकार से रोल होता है, उसको देखते हैं। दोस्तों कम्युनिटी जो होती है Curriculum को कह सकते हैं कि जो मतलब स्कूल में कभी-कभी आपने सुना होगा कि, कि आ, बुक स्कूल में क्या हो गई कि बुक नहीं है, बुक की सुविधा नहीं है, फैसिलिटी नहीं है, कोई चीज़, बहुत सारे resources की कमी है। इस वजह से टीचर्स कंप्लेन करते हैं कम्युनिटी को या फिर जो भी कह सकते हैं लोग होते हैं उनको। उससे क्या होता है, कम्युनिटी इस पर ध्यान देती है और फिर कम्युनिटी क्या करती है, उन सारी लैकनेस को, उन सारी कमियों को पूरा करने की कोशिश करती है। तो कम्युनिटी एक प्रकार से उन सारे स्कूल की नीड को, बच्चे की नीड को फुलफिल करने की, प्रोवाइड करने की कोशिश करती है और इस प्रकार से Curriculum को Implement करवाने में ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग करती है ताकि अच्छा पढ़ाई, अच्छी भविष्य बच्चों का बन सके और देश की विकास हो सके। दोस्तों model of implementation, social interaction model, centre periphery model, shifting centre model या फिर लर्निंग सिस्टम नेटवर्क मॉडल, इन सारे चीज़ तीन को हम डिवाइड करेंगे। ऐसे ही इसका ब्रीफली हम आपको बता भी दिए हैं, तो फिर भी देख लेते हैं इसका रिटर्न फॉर्म। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि आपको एग्जाम में लिखने के लिए हेल्प हो जाए। दोस्तों सोशल इंटरेक्शन मॉडल क्या होता है कि the states that adopt social interaction model perceive educational system as a complex network of social relationship. जो सामाजिक रिलेशनशिप होता है, हम समाज में एक दूसरे से जो इंटरेक्ट करते हैं, चीज़ों को नीड की और चीज़ों को समझा कर जो चीज़ें ज़रूरी होती है उस हिसाब से सोशल इंटरेक्ट करने के बाद जो हेल्प होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, इसी प्रकार वो हमारे जो समाज सोसाइटी जो हमें हेल्प करते हैं Implement करने के लिए Curriculum को, उसी को सोशल इंटरेक्शन मॉडल भी कह सकते हैं। सेंटर पेरिफेरी मॉडल में क्या था कि when the proliferation of dissemination, uh, dissemination lie with some center authority, it is termed as a center periphery model. A center authority such as the Kendriya Vidyalaya Sangathan envisages the plan and the idea the set the schools associated with them. क्या करते हैं, बड़े बड़े जो संगठन होते हैं, बड़े बड़े जो स्कूल्स होते हैं, रेपुटेड स्कूल जिसको हम बोलते हैं, वो क्या करते हैं, Curriculum को Implement करने के लिए आइडियाज़ देते हैं और आइडियाज़ को उनके अनुसार Implement किया जाता है और रिसर्च करते हैं। इस प्रकार से चीज़ों को हेल्प Implement, Curriculum को Implement करने में बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन हेल्प करते हैं। तो ये सेंटर पेरिफेरी मॉडल आ जाएगा दोस्तों। दोस्तों द शिफ्टिंग सेंटर या लर्निंग सिस्टम नेटवर्क क्या होता है? द शिफ्टिंग सेंटर और द लर्निंग सिस्टम नेटवर्क जो होता है दोस्तों कि इसमें learning in shifting centre of curriculum innovations instead following by one particular curriculum, they seek for multiple source of innovation, innovative idea. They have no path follow but get influenced by innovation and new ideas. New ideas वगैरह को हम क्या करते हैं, समावेश करते हैं अलग अलग नेटवर्कों से, अलग अलग जगहों से हम क्या करते हैं, सहयोग लेते हैं और सहयोग देते हैं दोस्तों। इस प्रकार से इसमें आ, कह सकते हैं कि ये सारे जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, सेंटर्स होते हैं, वो Curriculum को Implement करने में हेल्प करते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि हमारा Curriculum इवैल्यूएशन Renewal के लिए क्यों ज़रूरी है? तो Curriculum renewal जो होता है टाइम टू टाइम करनी चाहिए ताकि बच्चे की जो नीड्स है, जो इन्वॉल्वमेंट है, Teacher की जो इंटरेस्ट है, बच्चों की जो इंटरेस्ट है, उसको बढ़ाया जा सके प्रेजेंट सिनारियो को देखते हुए, ठीक है ना। तो कह सकते हैं कि Curriculum जो इवैल्यूएशन की बात आती है, क्यों आती है? तो जो हमारा to develop a new curriculum, जैसे कि मान लेते हैं कि जो इम्प्रूवमेंट ऑफ स्टूडेंट्स लर्निंग, यानी बच्चों की जो लर्निंग इम्प्रूवमेंट है उसको लर्निंग को इम्प्रूव करने के लिए Curriculum को रिन्यू करना होता है। Hence improvement in the quality of education, education की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए रिन्यू किया जाता है। The following main purpose of curriculum evaluation: to develop new curriculum, to renewal curriculum under implementation, remove dead wood, कह सकते हैं कि जो कमियां हैं उसको हटाना है, जो नया चीज़ों है उसको एग्जिस्ट करना है, इंक्लूड करनी है। The find out the effectiveness of the curriculum, curriculum को ऐसा इफेक्टिवनेस, साइंस, टेक जो नीड है प्रेजेंट सिनारियो में, उस हिसाब से Curriculum को समावेश करना चाहिए, कंटेंट को समावेश करनी चाहिए और रिन्यू करनी चाहिए टाइम टू टाइम। दोस्तों मैंने बताया कि सोर्स ऑफ Curriculum इवैल्यूएशन क्या-क्या हो सकता है, कि Learner हो सकते हैं, Teacher एंड सब्जेक्ट एक्सपर्ट हो सकते हैं, Curriculum एक्सपर्ट हो सकते हैं, policy maker, community, drop out sample, employers and entrepreneur, इन सारी चीज़ों हो सकते हैं सोर्स ऑफ Curriculum इवैल्यूएशन। दोस्तों दोस्तों अदर रिसोर्स हो सकता है Curriculum Implementation में, अदर रिसोर्स में गवर्नमेंट का बॉडी हो सकता है दोस्तों, अपना गवर्नमेंट का ये एनसीईआरटी हो सकता है, एनसीएफ हो सकता है बॉडी, ये सारी चीज़ें हो सकती है। गवर्नमेंट न्यू एजुकेशन पॉलिसी जैसे ऑर्गेनाइजेशन बहुत सारे, कोठारी कमीशन है ना, जैसे ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट बनाती है ताकि Curriculum को ज़्यादा से ज़्यादा Implement करने में अच्छा हेल्प करे ये सारे ऑर्गेनाइजेशन। डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन हो सकता है दोस्तों, एजुकेशन पर जो कमीशन बनाई जाती है उनके अनुसार ये सब resources हो सकती है, Learner का feedback हो सकता है और सारे प्रोसेसिंग रेगुलेटिंग कमीशन हो सकता है दोस्तों। टेक्नोलॉजी हो सकते हैं, टेक्निकली चीज़ों को इसमें Implement करने के लिए आ, उनको मतलब एक Implement किया जाता है, लागू किया जाता है ताकि Curriculum को ज़्यादा से ज़्यादा आसानी तरीके से Implement किया जाए। तो ये सारी चीज़ें थी Curriculum को रिन्यू और Implement करने की एक आ, मतलब कह सकते हैं कि चीज़ें। दोस्तों Curriculum की जो चेंजेज और नीड की ज़रूरत होती है उस आ, मतलब चेंजेज और रिन्यू की जो नीड होती है, तो पहला जो होता है restructure the curriculum according to the needs of the learner society. Second जो एलिमिनेट अननेसेसरी यूनिट, एलिमिनेट करनी है, हटाना है अननेसेसरी जो यूनिट होती है उसको हटाना है ताकि Curriculum में फालतू के चीज़ों को टाइम टू टाइम हटाकर बोरियत से बचाया जाता है बच्चों को। टीचिंग मेथड एंड कंटेंट को एलिमिनेट करना है वो इन सारे बोरियत वाले टर्म को।
To introduce latest and update method का यूज करना है, न्यू नॉलेज और प्रैक्टिस का यूज करना है, इस सारे चीज़ें। टू ऐड और delete number of clinical hours of instructions, चीज़ों को ध्यान में रखना, रेशियो देखना है स्टूडेंट्स की, है ना। देयर इज़ इंफ्रास्ट्रक्चर को सही करना, there is too much emphasize the subject matter को ध्यान में रखना, इन सारे चीज़ों को ध्यान में रखकर Curriculum को चेंज करना चाहिए। दोस्तों आपको फैक्टर, बहुत सारे फैक्टर आपको चेंज रिन्यू करते समय Curriculum हेल्प हो। सबसे पहले स्टाफ, जो एकेडमिक स्टाफ्स होते हैं ना, वो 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 इन्फ्लुएंस मतलब एक फैक्टर का काम करते हैं, है ना। Capacity to attract the academic staff to rally behind principal educational objective supported within the environment. जो फैक्टर में हो सकते हैं आपका प्रिंसिपल हो सकते हैं, एकेडमिक स्टाफ हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, Administrator हो सकता है, ये सारी चीज़ें फैक्टर हो सकते हैं Curriculum चेंजेस करते समय। तो इन सारे चीज़ों को स्ट्रॉन्ग लीडरशिप होनी चाहिए, एक्सेप्टेड बाय, उनको ध्यान में रखकर चेंजेस करना है। Curriculum चेंजिंग या रिन्यू करते समय आपके पास बजट, सफिशिएंट फाइनेंशियल बजट होनी चाहिए, है ना। तो इससे बजट होने से आप Curriculum को आसानी से चेंज कर सकते हैं, रिन्यू कर सकते हैं। आपके पास बजट रहेगा तो आप क्या कर सकते हैं कि स्टाफिंग इशू जो है, मतलब ज़्यादा कम पैसे होने की वजह से आप स्टाफ कम रखते हैं। अगर आपके पास बजट सफिशिएंट वे में रहेगा तो आप ज़्यादा स्टाफ रखेंगे, जो बर्डन स्ट्रेस उस सबको क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं और Curriculum को ज़्यादा से ज़्यादा Implement कर सकते हैं। Curriculum को चेंज करते समय आप ये ध्यान रखो, Student की एबिलिटी को ध्यान में रखना है। Curriculum को जब आप रिन्यू कर रहे हो ना, तो आप Curriculum की सॉरी Student की एबिलिटी की उसकी जो आ, जो कैलिबर जो होता है, कैपेबिलिटी जो होती है Student की, उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो दोस्तों ये Curriculum चेंजेस का था कि आप सारे ये सब सीन को आप नीड को Student की आ, हमारे जो लोकल नीड्स होती है उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर आपको Curriculum चेंज या रिन्यू करना चाहिए। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे बताएंगे, है ना। फिर भी किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। आप अगर B.Ed कर रहे हो ना तो इस सारे चीज़ों को आप स्क्रीनशॉट ले लेना और उसके बाद आप चीज़ों को Implement कर देना दोस्तों, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Have a good day, bye bye.